हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में 29 September 2020 को nta net की परीक्षा में paper 1 में जो जो क्वेश्चन पूछे गए थे उन सभी क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ICT वाले सेक्शन से जीआईएफ की फुल फॉर्म पूछी गई थी, जो कि है ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट। एक मेमोरी की स्पीड से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछा गया था, जिसके अंदर स्पीड के अकॉर्डिंगली मेमोरी अरेंज करनी थी। तो सबसे फास्ट स्पीड होती है रजिस्टर की, उसके बाद कैश मेमोरी की, उसके बाद होती है मेन मेमोरी की, और जो सबसे स्लो स्पीड होती है वो होती है सेकेंडरी मेमोरी की। Math वाले सेक्शन से एवरेज स्पीड से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन कुछ इस तरीके से था कि राजू है वो अपनी बाइक से 150 किलोमीटर की दूरी तय करता है। जाते टाइम उसकी जो स्पीड थी वो थी 50 किलोमीटर पर हावर और वापस आते टाइम उसकी जो स्पीड थी वो थी 30 किलोमीटर पर हावर, और हमें पता करनी थी उसकी एवरेज स्पीड कितनी थी राजू की। इसमें 40, 37.5, 43.5 ऐसे कुछ ऑप्शंस गिवन थे, तो इसका सही करेक्ट आंसर आएगा 37.5। एवरेज स्पीड कैसे निकालते हैं? टोटल डिस्टेंस को टोटल टाइम से डिवाइड कर दो, तो 300 डिवाइडेड बाय 8 करेंगे तो 37.5 इसका आंसर आएगा। एक क्वेश्चन है वो कंपाउंड इंटरेस्ट यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन था कि कोई धनराशि है वो 4 साल में डबल हो जाती है, तो उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट बताना था कंपाउंड इंटरेस्ट के हिसाब से, तो इसका आंसर आई थिंक 8% आएगा। People एंड environment वाले सेक्शन से पूछा गया था कि अर्बन एरियाज़ में जो स्मोक पाई जाती है उसके अंदर कौन सी गैस होती है। ओजोन गैस होती है, उसमें नाइट्रोजन ऑक्साइड होती है और सल्फर डाइऑक्साइड होती है उसके अंदर। प्रोटोकॉल रिलेटेड भी एक क्वेश्चन पूछा गया था जिसमें Montreal protocol, Kyoto protocol, Paris agreement वगैरह कुछ ऑप्शंस गिवन थे, वो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अरेंज करने थे, यानी कि टाइम के अकॉर्डिंगली अरेंज करने थे। तो पहले आएगा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 1987 में, क्योटो प्रोटोकॉल है वो 1997 में, और पेरिस एग्रीमेंट था वो 2016 में। Indian logic से एक क्वेश्चन पूछा गया था कि जो चाइनीज़ फिलोसोफर है युआन जैंग, उसने नालंदा यूनिवर्सिटी है वो कौन सी सेंचुरी में विजिट की थी, तो इसका आंसर आएगा सेवन्थ सेंचुरी। research वाले सेक्शन से क्वेश्चन पूछा गया था कि क्वांटिटेटिव research के लिए कौन सी सैम्पलिंग बेस्ट रहेगी, systematic sampling, quota sampling, stratified, random, snowball sampling, ऐसे कुछ ऑप्शंस गिवन थे। एक क्वेश्चन research मेथड से पूछा गया था कि कौन सा research मेथड है जिसके अंदर इंडिपेंडेंट वेरिएबल के अंदर चेंजेस हैं वो पॉसिबल नहीं है, तो एक्स पोस्ट फैक्टो इसका आंसर आएगा। रीजनिंग वाले सेक्शन से सीरीज से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था, नेक्स्ट सीरीज पता करनी थी, टर्म थी 8, 16, 32, 56। इसके बाद नेक्स्ट टर्म कौन सी आएगी ये पता करना था, तो इसका आंसर आएगा 88। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जो आज के पेपर में पूछे गए थे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.